हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ लौकी की एकदम ज़बरदस्त सब्जी की रेसिपी। आप इस रेसिपी को एंड तक जरूर देखिएगा, यकीन मानिए आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो चलिए बिना देरी किए इस शानदार सब्जी को बनाना हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने आधा किलो लौकी ले रखा है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, लौकी के जो छिलके हैं उसको हम इस तरह से उतार देंगे। तो छिलने की हेल्प से आप लौकी के छिलके को निकाल दें और उसके बाद उसके ऊपरी हिस्से को इस तरह से हटा दें। और हटाने के बाद अब आपको क्या करना है, लौकी को आपको पतले पतले स्लाइसेस में इसको कट कर लेना है। ना बहुत पतला होना चाहिए ना ही बहुत मोटा होना चाहिए। ये देखिए आप इस तरह से आप लौकी को काट लें। लौकी को काटने के बाद इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लें और उसमें डालें आधा चम्मच हल्दी पाउडर और साथ में डालें इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसके अलावा इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और साथ में डालेंगे हम इसमें दो बड़े चम्मच के करीब बेसन और लास्ट में इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच के करीब तेल। अब आपको क्या करना है, इसको अच्छे से मिला लेना है जिससे कि जो आपका बेसन है, मसाले हैं, वो लौकी में अच्छे से कोट हो जाएं। तो चलिए इसको हम रखते हैं साइड में। और यहाँ देखिए हमने दो टमाटर ले रखे हैं मीडियम साइज़ के, इसको आप इस तरह से चॉप कर लें और चॉप करने के बाद इसको आप डालें मिक्सर ग्राइंडर में और इसको अच्छे से पीस लें। और ये देखिए हमारा टमाटो को प्यूरी जो है वो रेडी हो चुका है। और इसके अलावा हमने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ का प्याज ले रखा है। तो प्याज को भी आप इसी तरह से रफली चॉप कर लें और प्याज को काटने के बाद इस प्याज को आप मिक्सर ग्राइंडर में डाल दें और इसी के साथ इसमें हम डालेंगे आठ से दस काली मिर्च और साथ में एक बड़ी इलायची और इसको हम फाइन पेस्ट इसका हम तैयार कर लेंगे। तो ये दीजिए ये तैयार हो चुका है। तो चलिए हम सब्जी बनाना शुरू करते हैं। तो गैस को आप ऑन करें और कढ़ाई में आप डालें तीन से चार बड़े चम्मच सरसों का तेल। और जब आपका तेल गर्म हो जाए तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, लौकी को हम फ्राई करेंगे जो हमने ऑलरेडी काट के रखे हुए थे। तो आप लौकी को अलट पलट कर दोनों साइड से इसको अच्छे से फ्राई कर लें इस तरह से। और जब लौकी आपकी अच्छे से फ्राई हो जाए तो इसको आप एक प्लेट में इस तरह से निकाल लें। जब आप इस सब्ज़ी को बनाएंगे ना, आपको ये सब्ज़ी इतनी पसंद आएगी ना कि आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे। तो ये देखिए हमने लौकी फ्राई कर ली है। इसी बचे तेल में हम थोड़ा सा तेल और डालेंगे और इसको गर्म करेंगे और उसके बाद इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा। अब हम इसमें डालेंगे हमारा प्याज का पेस्ट जो हमने ऑलरेडी बना के रखा हुआ था। तो प्याज के पेस्ट को आप इसमें डाल दें। अब आपको क्या करना है, मीडियम फ्लेम पे प्याज को आठ से दस मिनट चलाते हुए अच्छे से भुनना है।
प्याज में कच्चापन बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और ये देखिए हमारा प्याज अच्छे से भुन गया है। तो इसके बाद इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको कंटिन्यू हम एक मिनट के लिए और भुनेंगे। और उसके बाद फिर इसमें हम डालेंगे टमाटर का पेस्ट या यूँ कहें टमाटर का प्यूरी जो हमने ऑलरेडी बना के रखा हुआ था। और इसी के साथ इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच के करीब धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा नमक, जिससे हमारा जो टमाटर वो अच्छे से पक जाए। अब आपको क्या करना है, इसको अच्छे से मिला लेना है और मिलाने के बाद इसको ढक दें और पाँच मिनट इसको मीडियम फ्लेम पे मसाले को अच्छे से भुनें। पाँच मिनट हो चुके मसाले को भूनते हुए और ये देखिए मसाला हमारा एकदम अच्छे से भुन गया है, मसाले ने तेल छोड़ दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इस स्टेज पर इसमें हम डालेंगे पानी। तो ग्रेवी को आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजिएगा। पानी को डालने के बाद अब आप ग्रेवी की कंसिस्टेंसी को चेक कर लें कि वो ओके है कि नहीं। और उसके बाद फिर इसमें हम डालेंगे स्वादानुसार नमक और नमक डालने के बाद इसको आप दोबारा अच्छे से स्टर कर लें। अब हम क्या करेंगे, इसी स्टेज पर हम इसमें डाल देंगे लौकी जो हमने फ्राई करके रखा हुआ था। तो आप फ्राई किए हुए लौकी को भी इसी स्टेज में इसमें डाल दें। और डालने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसको एक बार दोबारा अच्छे से स्टर कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम पाँच से छः मिनट ढककर इसको और पकाएंगे। पाँच से छः मिनट हो चुके हैं सब्जी को पकाते हुए और ये देखिए हमारी सब्जी एकदम अच्छे से पक गई है। तो अब लास्ट में इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया और इसी के साथ इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी। और ये लीजिए हमारी शानदार lauki ki sabji बनकर रेडी है। आप इसे गर्मा गर्म रोटी चावल के साथ परोसें और एंजॉय करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा और अगर आप मेरे चैनल में फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर मुझे सपोर्ट ज़रूर करिएगा और हो सके तो इस वीडियो को अपनों के साथ भी शेयर करें, जिससे वो भी शानदार सब्जी को आसानी से घर पे बना सकें और एंजॉय कर सकें। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।